देश में 2023 में cyber ठगी कुल 11.3 लाख केस दर्ज हुए, जो अब 2024 में 60 परसेंट बढ़ चुके हैं। नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ द नगरी मीडिया। अलग अलग राज्यों के लोगों से सात हजार चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपए की ठगी हो चुकी है, लेकिन जब इन आंकड़ों को पॉपुलेशन रेशो में रखा जाता है और देखा जाता है तो तस्वीर पूरी तरीके से बदल जाती है। सबसे पहले हम जानते हैं कि cyber crime होता क्या है। cyber crime एक कंप्यूटर या कंप्यूटर नेटवर्क से जुड़ा हुआ अपराध है। साइबर अपराध किसी की सुरक्षा या फाइनेंस को भी नुकसान पहुंचा सकता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कुछ क्रिमिनल टेंडेंसी के लोग साइबर अपराधों में शामिल होते हैं, जिनमें से जासूसी, फाइनेंशियल चोरी और अन्य सीमा पर अपराध शामिल है। अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को पार करने वाले या एक राष्ट्रीय राज्य के कार्यों को शामिल करने वाले साइबर अपराध को कभी-कभी साइबर युद्ध भी कहा जाता है। 2023 में दिल्ली में 10 लाख लोगों के साथ तीन सौ बावन लाख की ठगी भी हो चुकी है। दिल्ली के बाद सबसे खराब स्थिति हरियाणा और तेलंगाना की है। ये खुलासा लोकसभा में एक रिपोर्ट में किया गया था। Indian cyber crime coordination centre की इस रिपोर्ट के मुताबिक 4.7 लाख कंप्लेंट्स के बाद 1200 करोड़ रुपए वापस दिलाए गए हैं। ये लोग वह हैं जिन्होंने ठीक ठगी के कुछ वक्त बाद ही रिपोर्ट दर्ज करा दी थी। इनके अलावा कर्नाटका में 107%, यूपी में 98%, तमिलनाडु में 83, हिमाचल में 77, केरल छत्तीसगढ़ में 71% और पंजाब में 70% cyber fraud हुआ है। आजकल नए तरीके हैं कुछ फ्रॉड करने के। सबसे पहले एक तरीका बताया जा रहा है जो कि लोन सेटलमेंट का है। साइबर ठगी का ये तरीका अब नया तरीका है। इसके साथ ही दुनिया के सबसे बड़े डेटा लीक सामने आई है, जिसमें 26 करोड़ रिकॉर्ड साइबर अपराधों के साथ लग गए हैं, जिसमें Twitter, लिंक्डइन, टेलीग्राम, अडोबी समेत कई कंपनियां यूजर्स डेटा लीक से खतरे में हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इसे मदर ऑफ ऑल ब्रीचेस कहा जाता है। साइबर अपराधियों के साथ कुल 12 टीबी डेटा हाथ लग गया है, जिसका गलत तरीके से भी इस्तेमाल किया जा सकता है। Security discovery and cyber news research की रिपोर्ट के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि डाटा ब्रीच को अब तक का सबसे बड़ा डाटा ब्रीच कहा जाता है। इसके साथ ही 26 करोड़ रिकॉर्ड में 3800 फोल्डर साइबर अपराधियों के हाथ लग चुके हैं। हर फोल्डर में अलग-अलग तरह का डाटा हो सकता है। इसके साथ ही आप सभी भी से अनुरोध किया जाता है कि आप भी ऐसे स्कैम से सतर्क रहें। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।